फरीदाबाद के अकॉर्ड हॉस्पिटल के docter द्वारा मथुरा के सिम्स हॉस्पिटल में महीने के पहले रविवार को ओपीडी सेवाएँ की जा रही हैं। इस दौरान पेट रोग विशेषज्ञ और अकॉर्ड हॉस्पिटल के चेयरमैन doctor आरसी सोनी ने मरीजों को पेट रोग से बचने के उपाय बताए, साथ ही साथ मरीजों का चेकअप भी किया। neo News से हुई बातचीत में पेट रोग विशेषज्ञ docter आरसी सोनी ने कहा कि अनियमित और दूषित खान पान से पेट रोगों की सबसे बड़ी समस्या होती है। जानिए पेट रोगों से बचने के उपाय।
भारत में सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो आज पेट रोगियों की संख्या बहुत बड़ी तादाद में है। कहते हैं कि अगर पेट सही है तो आपका सब कुछ सही है, सारी बीमारियों की जड़ पेट रोग है। हमें कैसा खान पान करना चाहिए, कौन सी मेजर बीमारियाँ हमें पेट की वजह से होती हैं, इसे लेकर आज हम बात करेंगे फरीदाबाद के अकॉर्ड हॉस्पिटल के chairman director doctor R C Soni, जो कि गैस्ट्रोलॉजिस्ट हैं, जो कि पेट रोग विशेषज्ञ हैं। और डॉक्टर साहब, हम देख रहे हैं कि आज सबसे ज़्यादा अगर आप बात करते हैं तो कोई गैस की प्रॉब्लम से, कोई दर्द या कोई सूजन, यानी पेट में जो रोग हैं वो बड़ी संख्या में लोगों में पनपते हैं। आखिर इसकी वजह क्या है और क्या ट्रीटमेंट है?
नमस्कार। पेट के रोगों की सबसे बड़ी वजह है गलत खान पान और लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी।
हम्म।
आज हम लोग आधुनिकता के दौर में फिजिकल एक्टिविटी करना भूल गए हैं, मेहनत नहीं करते हैं, शरीर का जो व्यायाम है, जो फिजिकल एक्टिविटी है वो नहीं करते हैं और गड़बड़ खान पान है। आज आप देखते हैं कि स्पेशली जब ये रेनी सीजन शुरू हो रहा है तो लोग बाहर खाने पीने ज़्यादा जाते हैं। बाहर के खाने पीने में जो जो खाने पीने की चीज़ें हैं, जो उनका मसाला है, आटा है, घी तेल है, वो सब उतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें पेट के अंदर आपको इन्फेक्शन पैदा करती हैं और उसी का नतीजा है कि लोग पेट की समस्याओं से ग्रसित रहते हैं।
हम्म।
न तो वो बीमारी को पहचान पाते हैं, न उसका इलाज होता है, तो वो परेशानियाँ चलती रहती हैं लंबे वक्त तक।
अगर हम देखते हैं कि आ, उम्र कोई भी हो, चाहे वो यंग है, चाहे वो वृद्ध हैं या फिर वो टीनेजर्स हैं, कहीं ना कहीं पेट से संबंधित ज़्यादातर लोगों में ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। मेजर बीमारी कौन-कौन सी होती हैं, किस तरह का हमें आ, उपचार लेना चाहिए, खान पान में क्या बदलाव करना चाहिए और किन बड़ी बीमारियों की वजह से पूरा शरीर डैमेज हो जाता है?
आपने बड़ा ठीक बोला है और हम लोग अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में भी ये हमारी ऑब्जर्वेशन है कि जो चीज़ें हम लोग कुछ साल पहले तक साठ या सत्तर साल के आदमियों में देखते थे, वो धीरे धीरे सेम पेट की बीमारियाँ चालीस साल के और तीस साल के लोगों में होने लग गई और सरप्राइजिंगली आज हम लोग दस दस पंद्रह पंद्रह साल के बच्चों में भी सेम तकलीफ़ें देखते हैं, क्योंकि ना तो फिजिकल एक्टिविटी होती है, बच्चे एक्सरसाइज नहीं करते हैं और खाना पीना गड़बड़ है। हम देखते हैं कि बाहर का खाने खाने की जो टेंडेंसीज़ हैं वो धीरे धीरे लोगों के अंदर बढ़ रही है। हर दिन आदमी कुछ ना कुछ बाहर गलत खाना खाता ही रहता है।
हम्म।
पेट की जो मेन बीमारियां हैं वो आपकी खाने की नली, पेट और आंत से संबंधित होती है, जहाँ पे कि खाने की नली का रास्ता ढीला होना, पेट के अंदर बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होना, ज़ख्म, छाले या अल्सर बनना, इंटेस्टाइन का मूवमेंट कम होना, आंतों की गति कम होना बिकॉज़ फ़िज़िकल एक्टिविटी नहीं होती है, ये सारी समस्याएँ मिलके बीमारियों का जन्म देती हैं, जिसमें लोगों को पेट फूलना, गैस बनना, डकारें आना, पेट साफ़ नहीं होना, और ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी आपकी डे टू डे आपको परेशान करती हैं और आपकी क्वालिटी ऑफ़ लाइफ ख़राब करती हैं।
जी। हम्म।
अब इन सबसे बचने का जो साधारण तरीका है वो वही है जो हमें सदियों से पता भी है कि हम सवेरे वक्त से उठें, रात को वक्त से सोएं, सवेरे उठ के एक घंटे का या आधा घंटे का अपने शरीर को टाइम दें, जिसमें हम लोग कुछ रनिंग करें, फिजिकल एक्टिविटी करें, स्ट्रेचिंग करें, वार्म up करें, योग करें।
हम्म।
पेट के बड़े सिंपल सिंपल छोटे छोटे योगासन होते हैं जो हम जानते हैं कि हम भारत देश में रहते हैं, सब लोगों को आसन आते हैं, बस उसको पंद्रह मिनट लगा के प्रैक्टिस करें। उसके बाद खाना खाने का हमारा जो शेड्यूल है वो ऐसा होना चाहिए कि हम थोड़ा खाना खाएं, ज़्यादा बार खाएं। खाना अच्छा दांतों से चबा के खाएं, हाई फाइबर फूड लें, हरी सब्जियां पर्याप्त हो हमारे खाने में, आटा मोटा पिसा हुआ होना चाहिए, बिना छाने हम लोग रोटी बनाएं उसकी, दूध दही एडिक्वेट होना चाहिए, जो मैदा की चीज़ें हैं, जो हाई कैलोरी फूड है, सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, उसको हम लोग अवॉइड करें।
हम्म।
खाना खाने के वक्त में पानी ना पिएं।
हम्म।
शाम का भी खाना हमारा आठ नौ बजे के पहले हो जाना चाहिए।
हम्म।
रात के खाने और सोने के बीच में आम तौर पे आपको दो या से तीन घंटे का गैप रखना चाहिए और आपको हल्के पेट सोना चाहिए। तो यदि इन साधारण बातों को भी हम लोग फॉलो कर लें अपनी डे टू डे लाइफ में, तो हम लोग 80 टू 90 परसेंट केस में पेट की सामान्य बीमारियों से बचे हुए रह सकते हैं।
हम्म। बेसिकली हाइपर एसिडिटी एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत मेजर लोगों में देखा गया है कि बड़े पैमाने पर होती है। फिर इसकी रीजंस क्या है? कई बार लोग एसिडिक प्रॉब्लम्स की वजह से छाले हो जाते हैं गले में, पेट में, कैसे उसका ट्रीटमेंट और समाधान है?
मैं सब लोगों को बोलता हूँ कि एसिड हमारे जीना जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है। यदि पेट में एसिड बनेगा नहीं तो हमारा खाना पचेगा नहीं।
हम्म।
प्रॉब्लम तब आती है जब एसिड का हाइपर सिक्रेशन होता है।
हम्म।
तो एसिड में दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक हम लोग बोलते हैं बेजल एसिड सिक्रेशन, मतलब जब हम लोग कुछ भी खाना पीना नहीं खा रहे तब भी हमारा पेट एक बेजल लेवल पे, एक मिनिमम लेवल पे एसिड का सिक्रेशन करता है।
हम्म। हम्म।
ये भगवान ने बनाया ही ऐसा है। और जब हम लोग खाना खाते हैं तो खाना हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग स्टिमुलेटर है एसिड के सिक्रेशन का।
हम्म।
जब खाना पेट में जाएगा तो एसिड सिक्रीट होगा, बिकॉज वो एसिड हमारे फूड को तोड़ता है, फूड का ब्रेक डाउन करता है, तभी फूड के छोटे छोटे पार्टिकल्स बनते हैं, इंजाइम्स मिक्सअप होते हैं और फूड के डाइजेशन का प्रोसेस शुरू होता है।
हम्म।
लेकिन गड़बड़ खाने पीने से ऐसी चीज़ें जो ज़्यादा गरिष्ठ हैं, जो आपके एसिड के प्रोडक्शन को ज़्यादा बढ़ावा देती हैं, उन चीज़ों को खाने से एसिड का हाइपर सिक्रीशन होता है। एक बैक्टीरिया होता है हमारे पेट में जिसको हम लोग बोलते हैं H pylori, Helicobacter pylori bacteria.
हम्म।
ये बैक्टीरिया भी तेजाब के प्रोडक्शन को बढ़ावा देता है। तो इन सब चीज़ों से मिलके जब एसिड ज़्यादा बढ़ता है, जब आपको ज़रूरत नहीं है तब भी एसिड ज़्यादा बन रहा है, तो फिर ये एसिड हमारी जो पेट के अंदर की परत है, जो म्यूकोजा है, उसको कट करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ से फिर ज़ख्म छाले बनते हैं और यदि उन छालों के पीछे कोई नस है वो फट गई तो फिर आपको खून की उल्टी आने लग जाती है।
बेसिक मैं देख रहा हूँ कि नब्बे प्रतिशत लोग कब्ज के शिकार होते हैं। कब्ज एक बड़ी समस्या है लोगों के लिए, क्योंकि आप पेट रोग विशेषज्ञ हैं। कब्ज से बचने के लिए क्या आप ट्रीटमेंट, उपाय और क्या समाधान बताना चाहेंगे लोगों के लिए, और कब्ज कितना खतरनाक हो सकता है लोगों के लिए?
कब्ज़ में यदि मैं आम भाषा में बात करूँ तो दो एक दो बातें जो मोटे तौर पे हम लोग देखते हैं। एक स्लो ट्रांजिट कॉन्स्टिपेशन होता है, मतलब उम्र के लिहाज से या लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी से या योग एक्सरसाइज ना करने से या हाई फाइबर डाइट ना लेने की वजह से आंतों की गति सुस्त हो जाती है। तो जो आंतों का जो मूवमेंट है वो अच्छा नहीं है तो लोगों को कब्ज़ हो जाती है। बिकॉज़ हमारे शरीर का एक काम है, आंतों का एक काम है कि जब तक अन्न उसके अंदर पड़ा रहेगा, जब तक पानी उसके अंदर पड़ा रहेगा, जब तक वो पास आउट नहीं होगा, तब तक शरीर उससे न्यूट्रिशन और पानी एब्जॉर्ब करता रहता है। तो आंतों की गति सुस्त हो गई तो स्टूल हार्ड हो जाता है बिकॉज़ वाटर का एब्जॉर्प्शन चलता रहता है। होता है। दूसरा कारण होता है कि आपका स्लो ट्रांजिट कॉन्स्टिपेशन तो नहीं है, स्टूल नीचे तक तो पहुंचा है, लेकिन हमारा जो रेक्टम है और जो हमारा डिफिकेशन का जो पैटर्न है वो गड़बड़ है, जिसकी वजह से स्टूल नीचे होते हुए भी शरीर उसको बाहर निकाल नहीं पाता है। इसमें फिजिकल एक्टिविटी का बहुत बड़ा रोल है रोल है। यदि हमारा खाना पीना अच्छा रहेगा, फिजिकल एक्टिविटी अच्छी रहेगी, तो हम लोग आमतौर पर स्लो ट्रांजिट कॉन्स्टिपेशन से बचे रहेंगे। लेकिन वास्तव में कभी कभी कुछ ऐसी बीमारियां भी होती है कि आंतों में सूजन है, रुकावट है, कोई जख्म अल्सर बन गए हैं, गांठ बन गई है, वहाँ पे भी लोगों को कब्ज़ हो जाती है। और कभी कभी कब्ज़ के या लेट्रिन के रुकने से या फीकल इम्पैक्शन होने की वजह से आंतों में रुकावट आ जाती है और कभी कभी ऑपरेशन तक की नौबत आ जाती है। तो अच्छा खाना खाएंगे, हाई फाइबर फूड लेंगे, एक्सरसाइज करते रहेंगे तो कब्ज़ की आम समस्या है उससे हम लोग बचे हुए रह सकते हैं।
बेसिकली एक आंतों की टीबी की बात कही जाती है कि आंतों की टीबी है, वो क्या बीमारी है और किस वजह से वो होती है और उसका ट्रीटमेंट कैसे पॉसिबल?
टीबी एक बैक्टीरिया से होती है जिसको हम लोग ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। टीबी पूरे शरीर में कहीं भी हो सकती है। हम लोग बोलते हैं कि बाल से लेकर नाखून तक टीबी कहीं भी हो सकती है। जैसे फेफड़े की टीबी को हम लोग जनसाधारण लोगों को पता है, इसकी बहुत एडवर्टाइजमेंट होती है, बहुत सारे काम भारत सरकार कर भी रही है। उसी तरह से आंतों की टीबी होती है। आंतों की टीबी में ज़ख्म अल्सर बन सकते हैं, आंतों में रुकावट आ सकती है, आंत फट सकती है। तो यदि किसी को बार बार लूज मोशंस हो रहे हैं या कब्ज़ हो रही है या खून की कमी है या पेट फूलता है, वज़न कम हो रहा है, खून की कमी हो रही है, तो ऐसे लोगों की पेट की पूरी जांचें होनी चाहिए। और यदि ट्यूबरक्लोसिस का शक है तो डेडिकेटेड जांचें करके, इन्वेस्टिगेशन करके हम लोग लेबल कर सकते हैं कि आपको आंतों की टीबी है। और फिर टीबी को ट्रीट करने के लिए स्टैंडर्ड दवाइयाँ हैं जो पूरे भारत देश में अवेलेबल हैं, उन दवाइयों को लेकर हम लोग टीबी की बीमारी से मुक्ति पा सकते हैं।
आ, सिम्स हॉस्पिटल मथुरा में कब ओपीडी की सेवाएं आप देते हैं, किस किस दिन देते हैं?
मैं और मेरी टीम सिम्स हॉस्पिटल में आते हैं। मैं महीने के पहले संडे को आता हूँ और मेरी टीम बाकी संडेज़ कवर करती है। हम लोग यहाँ पे ओपीडी सर्विसेज देते हैं और जो इंडोस्कोपिक काम है, जो हम लोग आंतों की जांच करते हैं, वो भी सुविधा यहाँ पे है, उसको भी हम लोग करते हैं। हमारी कोशिश है कि मथुरा की जनता को ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग सेवा करके उनकी सहायता करें और उनको बीमारियों से तकलीफ़ बीमारियों से और तकलीफ़ों से मुक्ति पाने में सहायता करें।
धन्यवाद। आपने देखा कि मथुरा के सिम्स हॉस्पिटल में अकॉर्ड हॉस्पिटल के डायरेक्टर चेयरमैन डॉक्टर आर सी सोनी जो कि पेट रोग विशेषज्ञ हैं, उन्होंने बहुत अच्छी बातें बताई हैं कि हमें कैसे अपने पेट को स्वस्थ रखना है, तभी हम हेल्थी रह सकते हैं, क्योंकि सारी बीमारियों की जड़ पेट होता है। अगर पेट आपका ठीक है, खान पान बेहतर अच्छा आपका है, और मेजर बीमारियां किस वजह से होती हैं वो भी डॉक्टर साहब ने बताया, और उनका ट्रीटमेंट भी उन्होंने कहा है कि कैसे हमें उनका ट्रीटमेंट रखना है, जांचें किस तरह से होनी है। तो ये बेहद आवश्यक है, क्योंकि मेजर हम बात करते हैं तो कब्ज को लेकर करते हैं, क्योंकि कब्ज जब होगी तो कहीं ना कहीं पेट की सारी जो आ, जो फंक्शनल गतिविधि हैं उनमें रुकावट आएगी और कहीं ना कहीं वो तमाम ऐसे एसिड्स जो है सीक्रेट करती हैं जिनकी वजह से आ, वहाँ बीमारियाँ होना, बैक्टीरिया, वायरस, तमाम तरह के ऐसे रोगाणु हो जाते हैं और वो शरीर में कहीं ना कहीं बीमारियाँ भी उत्पन्न करते हैं। तो ऐसे में पेट को स्वस्थ रखना बेहद आवश्यक है, जिस तरह से अकॉर्ड हॉस्पिटल के डॉक्टर आर सी सोनी ने आप सभी को एडवाइस दिया है। उसका पर्सन दीपक गुप्ता के साथ गोविंद भारद्वाज।
जिस किसी भी व्यक्ति को अकॉर्ड हॉस्पिटल के डॉक्टर के बारे में जानकारी करनी है तो अकॉर्ड हॉस्पिटल की मथुरा के मार्केटिंग इंचार्ज संतोष मिश्रा से संपर्क कर सकते हैं।